चलिए इस question को understand करते हैं और देखते हैं कि कैसे इसे solve किया जा सकता है माल लीजिए A में मेरे पास number है 3, 4, 5, 6 अब देखे इस number में से ये 6 digit कैसे निकल सकता है क्योंकि जब हम इन्हें अलग-अलग digit को निकाल लेंगे तो फिर हम क्या कर सकते हैं इसका reverse कर सकते हैं जैसा कि question में कहा गया है तो 6 कैसे निकलेगा हमने last question में भी देखा था कि अगर हम किसी number को 10 से divide कर देते हैं और उसका remainder निकाल दें तो ये 6 remainder में बच जाएगा कैसे एक बार फिर से देख लेते हैं मेरे पास है number 3, 4, 5, 6 10 से मैंने इसे divide किया 10, 3 is a 30 नीचे बच गया 4 ये 5 उतार दिया 10, 4 is a 40 अब यहाँ पर 5 बचा उपर से 6 उतार दिया 10, 5 is a 50 यहाँ पर बचा 6 अब ये 6 हमारे पास बच गया यही हमें चाहिए था यानि अगर मैं इस number का a का remainder चाहिए तो मैं ये वाला operator ये उस करूँ आ modular operator और 10 के साथ तो मेरे पास remainder r1 आ गया कितना 6 तो माल लेजे मैंने यहाँ पर memory ना दी ये है a 3, 4, 5, 6 और मेरे पास आ गया एक r1 कितना 6 अब a में है ये इसमें है 6 मुझे next dessert चाहिए 5 क्योंकि 6 तो आ चुका है वो कैसे आएगा अगर आप इसे धिहान से देखें तो remainder आ रहा है 6 लेकिन quotient में आ रहा है 3, 4, 5 तो सबसे पहले तो हमें ये वाला number चाहिए ये number कैसे मिलेगा अगर आप इसे डिवाइड करें मोडिलो ना निकाल करके डिवाइड करें एको तो फिर हमें ये वाली value मिलती है तो यानि मेरे पास नया number आ गया n1 के अंदर कितना n1 के अंदर आगे मेरे पास 3, 4, 5 अब अगर मैं इस 3, 4, 5 का फिर से मोडिलो निकाल दू 10 से डिवाइड करके तो अगर आप यहाँ पर मैं दिखा रहता हूँ 3, 4, 5 को अगर आप 10 से डिवाइड करेंगे 10, 3 is a 30 45 10, 4 is a 40 5, remainder बच गया तो इसका मतलब मेरे पास R2 में 5 आ जाएगा R2 में मेरे पास आ गया 5 ठीक है तो 6 भी आ चुका है, 5 भी आ चुका है अब चीए 4, 4 कैसे मिलेगा अगर आपके पास यह नंबर हो तो इसे डिवाइड कर सकते हैं आप फिर से 10 से और यह वाला नंबर कैसे मिलेगा क्योंकि यह तो मोडिलो से मिलता है लेकिन अगर आप इसे डिवाइड करेंगे 10 से तो आपको यह वाले वैल्यू मिल जाएगी यानि मुझे क्या करना पड़ेगा N1 को डिवाइड भी करना पड़ेगा 10 से ठीक है N1 को तो मेरे पास N2 के अंदर एक N2 बना देता हूँ यहाँ पर N2 के अंदर अब जो आएगा 34 ठीक है अब अगर 34 को मैं फिर से इसका remainder निकाल दू 10 के साथ तो मेरे पास 4 आजाएगा बिल्कुल ऐसी जैसे ही किया था हमने 345 को बिल्कुल आजाएगा तो इसे मैंने store कर लिया R3 में तो यह नि R3 नाम का एक variable बना उसमें कितना आगया 4 ठीक है अब मेरे पास है N2 में 34 इसमें से 4 निकाल चुके है अब मुझे चाहिए 3 कैसे मिलेगा अगर मैं इस N2 को इस N2 को divide करूँ 10 से तो फिर सिर्फ एक ही बाद जाएगा 10 थी जा तो मेरे पास number अब बच जाएगा 3 आप चाहिए तो इस से फिर से इसका module निकाल सकते हैं otherwise आप यहाँ पर भी stop कर सकते हैं अब मेरे पास N3 में कितना आ गया 3 अब मेरे पास 6, 5, 4, 3 नंबर कैसे बनेगा क्योंकि इसका reverse करना था 6, 5, 4, 3 चाहिए तो 6 है इसमें तो यह नहीं R1 plus R2 plus R3 sorry R3 plus इसके बाद 3 चाहिए वो N3 में है तो मैंने लिग दिया है आपर N3 लेकिन अगर आप ऐसे plus करेंगे तो यह इन सब का plus कर देगा reverse नहीं आएगा reverse करने के लिए क्या करना पड़ेगा यह जो 1s place पर value है इसे multiply by 1 करेंगे यह जो 10s place पर value है इसे multiply by 10 करेंगे यह जो 100 place पर value है इसे multiply by 100 करेंगे और यह जो 1000 place पर value है अगर आप इसे multiply करके इस तरीके से फिर number निकालेंगे multiply करने के बाद तो आपके पास एक नया number आ जाएगा जैसे R1 में कितना है 6 तो 6 into 1000 कितना आ गया 6,000 R2 में है 5 100 से multiply किया 500 R3 में है 4 10 से multiply किया 40 और N3 में है 3 इसे 1 से नहीं भी multiply करोगे तो भी 3 ही रहेगा तो जो num के अंदर इन सब को प्लस करके value आएगी वो कितनी आ जाएगी 6,5,4,3 जो कि इसका reverse है अब इस तरीके से आपके पास number आ चुका है reverse हो करके और यह पहला number था इस तरीके से number आने के बाद आप इन्हें plus भी कर सकते हैं या कोई और calculation करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं तो इस पर गार आपने देखा division और module operator का use करके आप किस तरीके से अलग-अलग digits निकाल सकते हैं एक number में से उसे reverse करके कोई नया number बना सकते हैं और उसके साथ कोई भी calculation कर सकते हैं I hope कि यह concept आपको clear हुआ होगा और अगर concept clear है तो आपको इसे practical करके देखना चाहिए आप इसे try केजे और अगर फिर भी नहीं होता तो next video में मैंने इसका solution दे रखा है लेकिन solution देखने से पहले आपको खुद से जरूर और जरूर try करना है तभी आप खुद से समझ पाईए तो इस वीडियो में इतना ही next video में फिर मिलते हैं all the best keep watching क्या करें